Hello students, welcome to mind nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। चलो स्टार्ट करते हैं आज हम लोग टैबलेट का पार्ट नंबर थ्री, जो टैबलेट का लास्ट पार्ट होगा, बट pharmaceutical dosage form अभी आगे चलेगा, ठीक है ना, यानी कि चैप्टर फाइव अभी आगे लंबा और भी है, लेकिन टैबलेट के तीन ही पार्ट थे, पार्ट वन पार्ट टू मैंने दे दिए हैं, और ये टैबलेट का पार्ट था, क्योंकि टैबलेट का तीनों एक ही पार्ट में करते हैं तो बहुत बड़ा हो जाता, ठीक है। जहां हम लोग पढ़ेंगे मॉडिफाइड टैबलेट्स, कहीं ना कहीं ये तुम लोगों ने सुन रखा होगा, कुछ लोग जानते भी होंगे। Sustained release, extended release, fast dissolving, multi layered, multi layered नहीं सुना होगा, फास्ट डिसॉल्विंग सुन रखा होगा, एक्सटेंडेड और सस्टेन्ड रिलीज तो सुन ही रखा होगा, एक्सआर लिखा रहता है, एसआर लिखा रहता है, ठीक है। तो क्या है ये मॉडिफाइड? हमने क्या कर दिया, मॉडिफाई कर दिया है। जो अपनी साधारण टैबलेट थी, ठीक है, जो पेट में जाके घुल जाती थी, हमने क्या कर दिया, मॉडिफाई कर दिया। मॉडिफाई करने का मतलब क्या, हम लोग उसकी क्या है, काम करेंगी, लेकिन समय के अकॉर्डिंग और थोड़ा सा क्या है, कंट्रोल वे में काम करेंगे हमारी बॉडी में जाकर के, ठीक है। आओ देखते हैं कैसे। तो modified tablet क्या है, देखें इसकी डेफिनेशन। चलो, तो कह रहा था most common oral dosage form, जो बहुत ही कॉमन ओरल डोजेस फॉर्म जो मुंह से खाते हैं ना, ओरल डोजेस फॉर्म समझते हो जो मुंह से खाते हैं, is an immediate release medication. Immediate release, immediate release का मतलब खाया पेट में जाकर घुल जाएगी, तुरंत घुल जाएगी पेट में जाकर के और अपना असर दिखाना शुरू कर देगी। That is called immediate release medication. N I R, immediate release medication, usually dissolve shortly after entering. जैसी वो एंटर करेगी उसके बाद क्या कर जाएगी, वो डिसॉल्व कर जाएगी बॉडी के अंदर, and works very quickly for a short amount of time, और बहुत जल्दी काम करती है थोड़े से समय के अंदर ही। बात समझ में आई? तुरंत पेट में जाएगा, घुल जाएगी और अपना काम करना स्टार्ट कर देगी। IR medications are absorbed and reach their peak level quickly, तुरंत एब्जॉर्ब होती हैं और तुरंत पीक पे पहुंच जाती हैं दस पंद्रह मिनट के अंदर ही डिसॉल्व हो जाएंगी और आधा आधा पौन घंटे के अंदर पीक पे आ जाती हैं। Medication levels will decline as your body removes it. अब बॉडी रिमूव करती है, एलिमिनेट करती है ड्रग्स को, ठीक है ना। ये थोड़ा सा और डिटेल में पढ़ेंगे हम लोग सेकंड ईयर में, किस तरह से वो ड्रग को रिमूव करती है। तो यूरिन के माध्यम से लीवर हमारा क्या करता है, जो मेडिसिन खाते हैं उनको तोड़ता रहता है एक तरह से, ठीक है, जिससे कि वो बॉडी से बाहर निकल जाए, क्योंकि केमिकल है वो हमारी बॉडी में हमेशा नहीं रह सकता, ठीक है। तो हमारी बॉडी से निकालते रहती है, तो उसका लेवल धीरे धीरे क्या करेगा, डिक्लाइन करेगा, गिरेगा। This could mean, इसका मतलब ये हुआ you need multiple doses. इसका मतलब ये हुआ कि मान लो तुमने एक गोली खाई, चार घंटे बाद खत्म, तो चार घंटे बाद फिर खानी पड़ेगी, यानी कि तुमको मल्टीपल डोज लेनी पड़ेगी इन अ सिंगल डे, एक ही दिन में दो तीन से चार बार गोली खानी पड़ेगी। To maintain a steady, steady मतलब एक समान amount of medication in your body. Body मतलब हमारे ब्लड में जो उसका कंसंट्रेशन रहेगा उसको मेंटेन करने के लिए हमें दिन में तीन से चार बार दवा कम से कम खानी पड़ेगी। To make medication more convenient. अब है क्या, ये तो बड़ा दिक्कत वाली बात होगी, मान लो दिन में तीन से चार बार दवा खाना याद नहीं रहता, भूल जाते हैं, प्रॉब्लम है।
To make medication more convenient, अब हमको इसको क्या थोड़ा आसान बनाना है एंड बेटर टॉलरेटेड। टॉलरेटेड मतलब है कि जो इंसान की मेडिकेशन है वो उसको प्रॉपर खाता रहे। इंसान सुबह शाम तो खा सकता है, नाश्ता क्या खा लिया, रात में डिनर क्या खा लिया, और उसी बीच में दो बार और खाना, इंसान बिजी होता है, काम करता है, सफर में होता है, कई बार नहीं खा पाता है। तो बेटर टॉलरेटेड मतलब आसान किया जाए, बेटर टॉलरेटेड हो। Many different dosage form have been created, अलग अलग तरह की डोजेस फॉर्म क्रिएट की गई है, इसीलिए एक्सटेंडेड और डिले देयर इफेक्ट क्रिएट की गई, जिससे कि जो उनका असर है वो डिले हो, लंबा हो जाए, बढ़ जाए, तुरंत ना दिखा करके वो असर पूरा पूरा दिन रहे। बात समझ में आई? These are known as modified release dosage form. अब जो आईआर था जो तुरंत अपना असर दिखाता था, तुरंत ना दिखा करके, मतलब तुरंत भी दिखाएगा, उसके बाद फिर एक थोड़ी थोड़ी अमाउंट में क्या है, जैसे कि ऐसा मान लो कोई चीज दवा खाई, तुरंत उसने अपना असर दिखा दिया, लेकिन फिर थोड़ी दवा बची रहेगी, वो थोड़ी दवा थोड़ी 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 निकलती रहेगी बॉडी के अंदर, और आठ नौ घंटे दस घंटे तक बॉडी के अंदर मेंटेन करके रखेगी दवा के कंसंट्रेशन को। इससे क्या है, दवा का कंसंट्रेशन मेंटेन रहेगा, हमें प्रॉब्लम भी नहीं होगी, और हमें दिन में दो ही खुराक या एक खुराक ही खानी पड़ेगी। क्लियर है बातें? तो अब यहां पे सबसे पहले देखते हैं डिलेड। डिलेड मतलब देरी, डिलेड मतलब देरी, देरी देर में रिलीज होना है ना, डिलेड रिलीज, रिलीज होगा बहुत देर में। क्या मतलब है इसका? Delayed release dosage form can be defined as, इसको हम डिफाइन कर सकते हैं as a systems which are formulated to release the active ingredient. या एक ऐसा सिस्टम होता है, सिस्टम मतलब मेडिसिन टैबलेट है, उसके अंदर हम इस तरीके से इसे क्रिएट करते हैं कि जो एक्टिव इंग्रेडिएंट्स होते हैं at a time other than immediately after administration, वो किसी और टाइम पर रिलीज होते हैं, तुरंत खाने के तुरंत बाद, मतलब वो क्या कहता है, एक्टिव इंग्रेडिएंट्स को निकालेगा नहीं अपने अंदर से, पड़ी रहेगी, कुछ घंटों के बाद है ना अपना असर करना वो स्टार्ट करती है एक तरह से। Delayed release from oral dosage form forms can control where the drug is released. ठीक है, अब क्या कहना चाह रहा है, delayed release from oral dosage form can control where the drug is release. हम डिले रिलीज से कंट्रोल कर सकते हैं कि दवा को कहां रिलीज करवाना है। पेट में, पेट में तो तुरंत ही जाती है, इंटेस्टाइन में, इंटेस्टाइन के भी तीन भाग हैं, डिओडेनम, जेजुनम, इलियम। कोलोन में, जिस हिस्से में हम चाहते हैं दवा रिलीज हो, क्योंकि भाई दवा एकदम से थोड़ा पहुंच जाएगी, उसे पहुंचने में एक आध दो घंटा लग जाता है इंटेस्टाइन में आगे पास होने में। तो वो अगर मान लो इंटेस्टाइन के आखिरी छोर पे जाकर के हमें दवा का असर करवाना है, तो दो घंटे बाद एक तरह से मानो कि घुलेगी और अपना असर करना शुरू करेगी। ठीक है ना, तो यही है delayed release from oral dosage form can control, control कर सकता है where the drug is release, दवा को कहां रिलीज करना है। Clear? Example, when the dosage form reaches the small intestine, अब एग्जांपल कह रहा है कि जब जो हमारी मेडिसिन है, टैबलेट है, डोज है, पहुंच जाती है स्मॉल इंटेस्टाइन में, एंटेरिक कोटेड डोजेस फॉर्म, जिसके ऊपर एंटेरिक कोटिंग होती है, यानी कि वो पेट में नहीं घुलेगी, स्टमक में, ठीक है, और the colon, colon specified dosage form, ठीक है ना। अब इसमें एग्जांपल में कौन-कौन आ गया, एंट्रिक कोटेड dosage form और कोलोन स्पेसिफिक dosage form किसके अंदर आ गए, डिलेड, डिलेड रिलीज के अंदर। अब इसको थोड़ा सा हम डिटेल में देख लेंगे कि किस तरीके से ये, ये एग्जांपल है। When the dosage form reaches small intestine, यानी कि हम चाहते हैं कि dosage form हमारी स्मॉल इंटेस्टाइन में जाकर के रिलीज हो, यानी कि डिसॉल्व हो, अपना एक्टिव इंग्रेडिएंट्स को निकाले, या कोलोन में जाके निकाले। कोलोन, उम्मीद है एचएपी कोलोन पार्ट याद होगा डाइजेस्टिव सिस्टम का, ठीक है ना। अब ये कोलोन में समझाऊँगा नहीं यहां पर, अब कुछ जिन बच्चों को कोलोन ही नहीं पता वो लोग जाकर डायग्राम देखें, ठीक है ना। बेटा, बेटा देखो, जब पुरानी ब-, वर्ड्स इस्तेमाल होंगे तो मैं मा-, आ, यही, आ, उम्मीद करके चलूंगा कि ये जो, जो टर्मिनोलॉजी हम लोग इस्तेमाल कर चुके हैं उनको मैं बार-बार यहां पर रिपीट नहीं करूंगा। एंट्री कोटेड, ठीक है, क्या होता है? Enteric coated delayed release system can be used to protect the drug. इसका मेन मकसद क्या है? दवा को प्रोटेक्ट करना from degradation in the low pH. ये लाइन यहीं से स्टार्ट होगी, degradation in the low pH environment. Low pH कहां होता है? हमारे पेट के अंदर होता है लो पीएच, 1.82 का 2 होता है पीएच। उसके अंदर हमारी दवा कहीं जाकर के खराब ना हो जाए उस पीएच की वजह से, वो उसको बचाना होता है। मेन मुद्दा एंट्री कोटेड का ये होता है। या ये भी हो सकता है कि अगर वो दवा पेट में जाकर घुल गई तो पेट की जो लेयर है उसको, अ, इरिटेट कर सकती है। दोनों ही केसेस में हमको क्या करवाना है, एंट्री कोटिंग करनी है, जिससे कि पेट में दवा ना घुले। एंट्री कोटिंग समझ गए, ये दवा पेट में नहीं घुलेगी, स्मॉल इंटेस्टाइन में जाकर के घुलेगी। घुलेगी मतलब इसके अंदर से एक्टिव इंग्रेडिएंट्स निकलेंगे। Okay, low pH of the stomach और टू प्रोटेक्ट द स्टमक, या स्टमक को बचाना है from irritation by the drug. तो दोनों केस हो सकते हैं, दवा हमारी खराब हो सकती है पेट के लो पीएच की वजह से, या दवा पेट में जाकर के जलन पैदा कर सकती है, इरिटेशन पैदा कर सकती है। इन दोनों केस में हम क्या चाहेंगे कि हमारी दवा पेट में डिसॉल्व ना हो, डिसॉल्व ना हो या पेट में जाकर के उसके केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट ना निकले। ओके, इन these cases, ऐसे केसेस में drug release should be delayed. Drug release को डिले करवाना, डिले मतलब देरी करवानी है, until the dosage form has reached the small intestine. हमको तब तक उसको रुकवाना है, तब तक उसको ऐसा बनाना है कि जब तक वो इंटेस्टाइन में ना पहुंच जाए, अन-, अपने अंदर से किसी भी टाइप का केमिकल यानी कि जो उसका एक्टिव केमिकल है वो बाहर ना निकले। ऑफन, अक्सर polymers are used to achieve this aim. Polymers की कोटिंग की जाती है, ठीक है, पॉलीमर्स होते हैं बहुत सारे, उनकी कोटिंग करके हम एंट्री कोटेड टैबलेट बनाते हैं। और इस तरीके से हम लोग, आ, क्या कहते हैं, ये जो हमारा गोल है कि हमारी जो मेडिसिन है वो स्मॉल इंटेस्टाइन में जाकर के डिसॉल्व हो, वो हम लोग अचीव कर पाते हैं। The dosage form for example are tablet और द ग्रेन्यूल बिफोर टैबलेटिंग, ठीक है। तो कह रहा है dosage form The dosage form for example tablet या granules before tableting, tableting tablet में कन्वर्ट करने से पहले, कैन बी कोटेड विद, इसको हम कोटिंग कर देते हैं सुटेबल पॉलीमर से, जो पेट में डिजॉल्व ही नहीं होगा। वो पॉलीमर क्या होगा, उसके ऊपर कवरिंग ऐसी होती है जो लो पीएच में डिजॉल्व ही नहीं होगी। जब वो कवरिंग डिजॉल्व नहीं होगी तो अंदर का मटेरियल बाहर नहीं निकलेगा। Clear? The polymer dissolve as a function of pH. Polymer जो डिजॉल्व होता है function of pH, high pH पे डिजॉल्व होगा, लो पीएच पे डिजॉल्व ही नहीं होगा। हाई पीएच कहां होता है? 6.8 के आसपास जाकर के स्मॉल इंटेस्टाइन में, यानी कि वहां जाकर वो वाला पीएच जैसे उसको टच करेगा तुरंत डिजॉल्व हो जाएगा, उसकी कोटिंग, कोटिंग डिजॉल्व हो जाएगी तो टैबलेट खुल के बाहर फूट जाएगी, डिसइंटीग्रेट हो जाएगी, अपने केमिकल एक्टिव इंग्रेडिएंट्स को बाहर निकाल देगी। क्लियर हो गया? So when the dosage form travel from the low pH environment of the stomach to the high pH environment of the small intestine, तो कह रहा है कि जब हमारी डोजेस फॉर्म, डोजेस फॉर्म मतलब यहाँ पे हमारी टैबलेट की बात आ रही है, डोजेस फॉर्म का मतलब हमारी टैबलेट ट्रेवल करती है लो पीएच पेट से हाई पीएच की तरफ, यानी कि स्मॉल इंटेस्टाइन में, the polymer coat dissolve, polymer का जो कोट होता है, कोटिंग होती है, डिसॉल्व हो जाएगी, and the drug can be release, और ड्रग उसके अंदर से रिलीज हो जाएगी। वंस this occur, एक बार ये हो जाएगा, the release is again immediate, जैसी कोटिंग टूटी उसके बाद वापस से ये इमीडिएट रिलीज यानी कि नॉर्मल दवा की तरह काम करेगी, तुरंत रिलीज होगी, तुरंत एब्जॉर्ब होगी। ठीक है, and the resulting plasma concentration versus time curve is similar to the one of the immediate release dosage form, यानी कि एक बार जहां कोटिंग गली, इसकी कोटिंग टूटी, कोटिंग हटने के बाद अंदर की टैबलेट नॉर्मल टैबलेट होती है, वो तुरंत घुलेगी, तुरंत कंसंट्रेशन बढ़ाएगी और अपना असर करना शुरू करेगी। ठीक है, तो वही यहाँ पे दिखा हुआ है कि जो उसका कर्व होता है, कंसंट्रेशन टाइम कर्व, चाहे आईआर का हो या एंट्री कोटेड का हो, एंट्री कोटेड जब घुलेगी तो उसके बाद दोनों के कर्व सेम देखने को मिलते हैं। ठीक है, अब ये कुछ बच्चों को नहीं पता होगा, ये थोड़ा सा हम लोग चेक करने का तरीका होता है, प्लाज्मा कंसंट्रेशन का एक कर्व बनाते हैं टाइम के साथ कि दवा जो है प्लाज्मा हमारे ब्लड के अंदर कितने टाइम में कितनी गई, ठीक है, उसका एक कर्व होता है। तो ज़्यादा डिटेल में नहीं जाएंगे, थोड़ा सा फार्माकोलॉजी का पार्ट है जो सेकंड ईयर में देखेंगे उसको हम लोग, ठीक है ना। The development of colon specific, अब हम चाहते हैं कि हमारी दवा कोलोन में जाकर के डिसॉल्व हो या डिसइंटीग्रेट हो। A drug and dosage form may be advantageous for the treatment of local और सिस्टेमिक डिजीज। अब मान लो कोलोन में जाकर के कोई, आ, इन्फ्लेमेशन हो गया है, फोड़ा फुंसी हो गया है, कैंसर हो गया है, ठीक है, तो हम चाहेंगे कि हमारी दवा उसी पार्ट में जाकर के डिसइंटीग्रेट हो, टूटे और सारा केमिकल वहीं निकाले। तो ऐसे केस में भी हम लोग क्या करते हैं, डिलेड रिलीज का इस्तेमाल करते हैं। तो डिलेड रिलीज के अंदर एंट्री कोटेड आएगी अपनी मेडिसिन, ध्यान रखना। क्लियर है? चलें आगे। ओके, तो डिलेड रिलीज में क्या समझ में आया?
एक बारी कोटिंग टूटी तो अंदर से दवा फिर पूरी एकदम से डिजॉल्व होकर के तुरंत एकदम से कंसंट्रेशन बढ़ा, कंसंट्रेशन मतलब तुरंत घुल जाएगी ब्लड के अंदर और एब्जॉर्ब हो जाती है। क्लियर? अब देखो यहां पर extended release tablet, एक्सटेंड मतलब बड़ा हुआ है ना, यानी कि यहां पर क्या हो जाएगा, तुरंत ना पूरी पूरी की पूरी तुरंत नहीं घुलेगी, थोड़ी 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 घंटों थोड़ी अभी घुल गई। जैसे मान लो इतनी बड़ी टैबलेट है तो मैं लेयर वाइज समझाता हूं, ठीक है। ये लेयर अभी घुल गई, तीन घंटे बाद यारी लेयर घुल जाएगी, चार घंटे बाद यारी लेयर घुल जाएगी। तो उससे क्या है, एक पर्टिकुलर लेयर घुलती चली जाएगी और लगातार ड्रग का कंसंट्रेशन मेंटेन रहेगा। ये ऐसा नहीं था, ये जो टैबलेट बता रहा हूं मैं एक्सटेंडेड मतलब कि एकदम से पूरी नहीं घुलेगी। डिलेड में क्या था, एक बार कोटिंग हट गई तो एकदम से पूरी घुल जाती है, घुल जाती है मतलब अपना इफेक्ट दिखाती है, ठीक है ना। तो देखो क्या कह रहा है, extended release system allow for the drug to be released over prolong time. Extended system की हेल्प से हम लोग ड्रग को रिलीज करवा सकते हैं लंबे समय तक, है ना। पहले एक कोटिंग, फिर एक कोटिंग, फिर एक कोटिंग, ठीक है, लंबे समय तक। By extending the release profile, release profile मतलब उसका जो रिलीज होने का पूरा समय है, ठीक है, उसका जो प्रोफाइल होगा of a drug, the frequency of dosing can be reduce. अब वो लगातार एक एक लेयर करके जा रही है, पूरी घुलने में आठ घंटे ले लिए, तो हम क्या करेंगे, ऐसी डोज को क्या लिखेगा डॉक्टर, बीडी लिखेगा, एक सुबह खाओ एक शाम को खाओ, ठीक है। तो इससे क्या फ्रीक्वेंसी ऑफ डोजिंग कम होगी, दिन में चार टैबलेट ना खा करके हम तीन या दो ही टैबलेट खाएंगे दिन भर में। Okay, extended release can be achieved using sustained और कंट्रोल्ड रिलीज dosage form. अब ये ध्यान रखना, एक्सटेंडेड के अंदर सस्टेन्ड रिलीज यानी कि एसआर और कंट्रोल्ड रिलीज यानी कि सीआर, इन दोनों का डिफरेंस भी बताऊंगा ये मैं, बिल्कुल कंफ्यूज नहीं होना। इसके अंदर सस्टेन्ड रिलीज भी आएगा और कंट्रोल रिलीज, दोनों अलग अलग हैं। ये दोनों किसके अंदर आते हैं, एक्सटेंडेड रिलीज के अंदर। दोनों में बेसिक डिफरेंस क्या है अभी क्लियर हो जाएगा। क्लियर होगी बातें। तो एक्सटेंडेड रिलीज में हम लोग क्या कर रहे हैं, हम दवा का घुलने की प्रक्रिया को लंबा कर दे रहे हैं, थोड़ी थोड़ी घुलती जाएगी, ब्लड में पहुंचती जाएगी, अपने असर को बनाए रखेगी, कायम रखेगी, ठीक है ना। ओके, डिलेड, डिलेड इससे पहले वाले में क्या था, वो तुरंत घुल जाएगी और एकदम से पीक बढ़ेगा, फिर एकदम से डाउन हो जाएगा। Okay, sustained release, this product is designed to deliver an initial therapeutic dose of drug, loading dose, यानी कि ये इस तरीके से डिजाइन की जाती है कि जैसे ही जाएगी ना तो उसकी एक परत तो तुरंत डिजॉल्व हो जाती है, जिससे कि असर तुरंत हो जाए, जिसको हम लोग क्या कहते हैं, लोडिंग डोज कहते हैं, ठीक है। This product is design to deliver an initial therapeutic dose. जो शुरुआत की थेरेपेटिक डोज है, ठीक करने के लिए किसी को बीमारी है, तो जैसी ये दवा खाएगा एक परत तुरंत डिजॉल्व हो जाएगी, तुरंत दवा लोडिंग मतलब बॉडी के अंदर लोड हो गई, दवा पहुंच गई, असर शुरू हो गया। फॉलोड बाय, उसके बाद a slower and constant release of drug, धीमे धीमे और एक फिक्स मात्रा में ड्रग क्या होगी, रिलीज होती चली जाएगी। जैसे मैंने बताया, पहली लेयर, फिर दूसरी लेयर, फिर तीसरी लेयर, इस तरीके से वन बाय वन एक एक लेयर उसकी डिजॉल्व होती हुई चली जाएगी।
The purpose of loading dose, loading dose क्यों चाहिए हमें भाई? अब मान लो दिक्कत अभी है, खाली अभी, और एक दो घंटे बाद अगर असर करेगी तो फायदा क्या? तो लोडिंग डोज का मतलब क्या है? इफेक्ट तुरंत हो जाए खाने के बाद, आधे घंटे के अंदर अंदर, ठीक है ना। The purpose of loading dose is to provide immediate और फास्ट ड्रग रिलीज, ठीक है, तुरंत और तेज से ड्रग, ड्रग का असर हो जाए, to quickly provide the therapeutic drug concentration, जिससे कि क्या है कि जो ड्रग का कंसंट्रेशन है ब्लड प्लाज्मा में तुरंत पहुंचेगा और असर करना शुरू करेगा, ठीक है। ड्रग तुरंत रिलीज होती है लोडिंग डोज में थोड़ा सा हिस्सा, बाकी हिस्सा धीरे धीरे होगा। The rate of release of the maintenance dose, maintenance dose जो लोडिंग डोज के बाद थोड़ी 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 जो आती रहेगी, मेंटेन करके रखेगा। ब्लड प्लाज्मा के अंदर जितना कंसंट्रेशन दवा का रहना चाहिए उतना दवा लगातार निकलती रहेगी इस वाली दवा से, ठीक है, थोड़ी थोड़ी निकलती रहेगी और वो कंसंट, ब्लड प्लाज्मा के अंदर या खून के अंदर उतना कंसंट्रेशन को मेंटेन रखेगी। That is called maintenance dose. It design so that, उसको ऐसे डिजाइन किया जाता है कि the amount of drug loss from the body, जितना अमाउंट बॉडी से लॉस होता जाएगा, एलिमिनेटेड is constantly replace, उतना ही अमाउंट जो है दवा वापस से घुलती जाएगी और ब्लड के अंदर पहुंचाती जाएगी। इधर से जितना निकलेगा बॉडी निकालेगी, उतना डिजॉल्व होती चली जाएगी और वापस से उसका कंसंट्रेशन बढ़ाती जाएगी। क्लियर है? With the sustained release product a constant plasma drug concentration, mark करेंगे इस बात को, constant plasma drug concentration mark कर लेना इस बात को, क्योंकि जब मैं सीआर पढ़ाऊंगा, कंट्रोल रिलीज पढ़ाऊंगा, तो यहीं से डिफरेंस क्रिएट आएगा। Is maintained with minimal fluctuation, बहुत कम फ्लक्चुएशन रहता है, ऑलमोस्ट कंट्रोल रहता है कि हाँ एक जो कंसंट्रेशन चाहिए हमारा वो रहता है, थोड़ा बहुत ऊपर नीचे होगा। तो एक constant plasma drug concentration, one marks question में ये लाइन आ सकती है कि बताओ सस्टेन्ड रिलीज में क्या होता है, कांस्टेंट प्लाज्मा ड्रग कंसंट्रेशन रहता है, प्लाज्मा के अंदर हमारा जो ब्लड प्लाज्मा है ड्रग का कंसंट्रेशन बराबर बना रहता है। Sustained release dosage form achieve this mostly by the use of suitable polymer, again एक कोटिंग करते हैं सुटेबल पॉलीमर की, which are used either to coat granules और टैबलेट्स, टैबलेट या ग्रेन्यूल्स को कोटिंग कर देते हैं, ठीक है। रिजर्वायर सिस्टम, उस कोटिंग के अंदर ड्रग्स है, पहले एक कोटिंग, एक वाली कोटिंग डिसॉल्व हुई, उसके अंदर ड्रग्स निकल गई, फिर अगली कोटिंग डिसॉल्व होगी, उसके अंदर की ड्रग्स निकल जाएगी, ठीक है ना, रिजर्वायर सिस्टम। और to form a matrix in which the drug is dissolve, या एक तरह का मैट्रिक्स बना लेते हैं, ऐसा समझ लो कि एक लेयर ये है, इसके अंदर ड्रग्स भरी हुई है, फिर यहाँ पर एक ड्रग रहेगी, फिर एक लेयर आ जाएगी। और डिस्पर्स्ड मैट्रिक्स सिस्टम, तो यहाँ पे हम डिटेल में नहीं जाएंगे, सिर्फ इतना समझो, ठीक है। पॉलीमर्स की कोटिंग होती है, ग्रेन्यूल्स या टैबलेट को कोट कर लेते हैं, या matrix, form a matrix which drug is dissolve, to form a matrix in which drug is dissolve. एक मैट्रिक्स मतलब एक तरह का सोल्यूशन क्रिएट करते हैं, इसके अंदर ड्रग हमारी डिसॉल्व रहती है और उसके ऊपर कोटिंग चढ़ा देते हैं, ठीक है। जैसे जैसे वो कोटिंग, अब मान लो ग्रेन्यूल्स हैं, दाने हैं, अगर कैप्सूल है मान लो सपोज, उसके अंदर क्या होंगे, दाने होंगे, इन दानों के ऊपर क्या होगी, कोटिंग होती है। अब एक जाएगा तो अलग अलग कोटिंग कर देंगे अलग अलग दानों पर, एक कोटिंग पहले डिजोल्व हो जाएगी, फिर एक कोटिंग को टाइम तीन घंटे का लगेगा डिजोल्व होने में। इस तरीके से हमारा ये प्रोसेस चलता है, ठीक है ना। तो सस्टेन रिलीज में क्या है, कोटिंग जैसे जैसे डिजोल्व होती जाएगी उतनी लेयर दवा की घुल करके ब्लड में आती जाएगी। क्लियर? नाउ कंट्रोल रिलीज, बहुत ध्यान से देखना। कंट्रोल्ड, यहां पे चीज क्या है, कंट्रोल है। क्या चीज कंट्रोल है, आओ देखते हैं। Control release system also offer a sustain release. Control release sustain release का भी काम कर रहा है, समझ जाना profile. But in contrast to sustain release, अगर हम कंट्रोल रिलीज को सस्टेन रिलीज के कंट्रास्ट में देखें, कंपैरिजन में देखें, ठीक है, control release system are design to lead to predictably constant plasma concentration, ठीक है ना, constant plasma concentration independently of the biological environment of the application site, ठीक है। This means that they are actually controlling the drug concentration in the body, not just release of the drug from the dosage form as in the case of sustain release system. तो यहां पर क्या है, देखो थोड़ी सी लाइन लंबी हो गई कि यहां पर एक ये तो काम हो ही रहा है, कांस्टेंट प्लाज्मा कंसंट्रेशन, प्लाज्मा का कंसंट्रेशन कांस्टेंट रखा हुआ है, लेकिन, लेकिन independently of the biological environment of the application site, वो हमारे बायोलॉजिकल एनवायरनमेंट जो है हमारा, ठीक है ना, कितना ड्रग निकल रहा है बॉडी से, कितना नहीं निकल रहा है, उन सब चीजों से उसे मतलब नहीं है। Independently of the biological environment of the application site, जहां पे उसे अप्लाई करना है उससे मतलब नहीं है। This means का मतलब क्या हो गया, this means that they are actually controlling the drug concentration in the body. हमारी बॉडी में कितना ड्रग रहेगा एक तरह से उसको वो क्या कर रहा है, कंट्रोल कर रहा है, या फिर यूं कह लो कि वो सेंस कर रहा है कि हमारी बॉडी के जो, अ, बॉडी में जो ड्रग का कंसंट्रेशन है वो क्या है, कितना रहेगा, कितना मेंटेन रखना है। Not just the release of the drug from the dosage form, ठीक है। सस्टेन रिलीज में क्या था, एक फिक्स अमाउंट था, ठीक है ना, वो अपना अमाउंट क्या था निकल जाता था, जिसकी वजह से क्या था, आ, ब्लड के अंदर का जो प्लाज्मा कंसंट्रेशन था वो मेंटेन रखा हुआ था, वो ऊपर नीचे भी हो जाता था थोड़ा बहुत, ठीक है। तो केवल यहां पर ड्रग रिलीज होना ही नहीं, मतलब हर जैसे सस्टेन रिलीज में क्या था, कुछ फिक्स टाइम के बाद ड्रग रिलीज हो जाता था और एक मेंटेन बना हुआ है। यहां पर क्या है कि वो केवल उसको मेंटेन करने के साथ साथ कंट्रोल कर रहा है, ड्रग का जो कंसंट्रेशन है हमारी बॉडी में उसको भी कंट्रोल कर रहा है, ठीक है, okay. Another difference between sustained and controlled release dosage form is that former are basically restricted to oral dosage form. जो sustained release है वो सिर्फ और सिर्फ oral dosage form तक ही सीमित है, while controlled release system are used in variety of administration route including transdermal, oral, vaginal administration, ठीक है ना। हम कंट्रोल रिलीज को कई सारी जगहों पर हम लोग क्या कर सकते हैं, ट्रीट कर सकते हैं। बात क्लियर हुई? क्लियर है? तो सस्टेन रिलीज क्या है, कांस्टेंट ब्लड प्लाज्मा कंसंट्रेशन उसको मेंटेन रखा हुआ है, ठीक है। और ये क्या है, actually controlling the drug concentration in the body. कहीं ना कहीं बातें सिमिलर जैसी लग रही हैं, ठीक है, लेकिन थोड़ा सा यहाँ पे बहुत बारीक सा डिफरेंस रहता है। एक तरह से कंट्रोल लेके चलता है कि इसका जो रेट होता है, डिसॉल्व होने का रेट जो रहता है, वो कहीं ना कहीं क्या रहेगा, एक तरह से हमारा फिक्स रहेगा। आगे आते हैं advantage, patient compliance is improved. Patient की जो कॉम्प्लियंस है, यानी कि पेशेंट एक तरह से दिन में चार चार दवाइयां नहीं खानी है। Since only one और two tablet need to be taken, अब उसे क्या है, केवल एक या दो ही टैबलेट खानी है। रिड्यूसेस द सीवियरिटी और frequency of side effect. Side effect अब दिन में चार खाओगे, अब दो ही खाओगे तो साइड इफेक्ट ज्यादा नहीं होंगे। As a controlled release aspirin has been shown to produce less gastric bleeding. अब जो कंट्रोल्ड रिलीज एस्पिरिन है वो एकदम से तो पूरी खुलेगी नहीं, धीरे धीरे कंट्रोल वे में निकलेगी, तो उससे क्या है, गैस्ट्रिक ब्लीडिंग वगैरह नहीं होंगी हमारी। A controlled release tablet produces a more constant blood level of drug than repeated doses of conventional tablet, example aminophylline. कह रहा है हम रिपीटेड अगर नॉर्मल डोज की बात करें आईआर की, है ना, इमीडिएट रिलीज की, तो तुरंत खाते हैं, तुरंत बढ़ेगा, फिर गिरेगा, फिर खाना पड़ेगा, फिर बढ़ेगा, फिर गिर जाएगा, फिर खाएंगे। कंट्रोल रिलीज में क्या रहता है या सस्टेन रिलीज में एक तरह से क्या रहता है, वहां पर एडवांटेज क्या रहता है, एक कांस्टेंट कंसंट्रेशन हमारा बॉडी में बना रहता है दवाई का, ठीक है। आगे आते हैं डिसएडवांटेज क्या है, the cost of control release tablet. अच्छा, जहां जहां कंट्रोल रिलीज है ना, वहां पे हम लोग क्या लिख सकते हैं, सस्टेन रिलीज भी लिख सकते हैं या अपना एक्सटेंडेड रिलीज भी लिख सकते हैं, क्योंकि ये किसके अंदर आ रही है, एक्सटेंडेड रिलीज के अंदर आ रही है। तो जो जो एडवांटेज डिसएडवांटेज में जहां कंट्रोल कंट्रोल रिलीज है उसकी जगह हम लोग क्या कर लेंगे, एक्सटेंडेड रिलीज कर लेंगे। Tablet is more per unit dose than conventional dosage form. The cost जो होती है एक टैबलेट की बढ़ जाती है नॉर्मल डोज के मुकाबले, जाहिर सी बात है उसमें टेक्नोलॉजी लगेगी तो थोड़ा सा कॉस्ट बढ़ जाएगा, टाइम लगेगा, लेबर लगेगी। Some drugs such as riboflavin and ferrous sulfate are more efficiently absorbed in particular region of the gastrointestinal tract and therefore controlled release tablet are not very useful. अब कुछ दवाइयां हैं जरा राइबोफ्लेविन और फेरस सल्फेट, ये ना जीआईटी में ना कुछ खास हिस्सों में बहुत अच्छे से एब्जॉर्ब होते हैं। अगर हम इनका रिलीज कंट्रोल कर देंगे तो वो टैबलेट बहुत आगे पहुंच जाएगी, इन जगहों से गुजरती हुई, इन जगहों पे जाते जाते उसको पूरा घुल जाना चाहिए था, लेकिन वो काफी आगे पहुंच जाएगी। तो जहां पहुंच जाएगी घुलेगी जाकर के, अब आगे जाकर के वहां से उतना अच्छा एब्जॉर्ब नहीं होगा, because they release the drug throughout the intestinal tract. तो भाई जो अपनी सस्टेन रिलीज है या अपनी कंट्रोल रिलीज है वो पूरे इंटेस्टाइन में ड्रग रिलीज करती हुई जा रही है, किसी एक जगह पे तो कर नहीं रही है, जिसकी वजह से। लेकिन ये दो ड्रग्स ऐसी हैं जो किसी खास जगह पर ही अच्छी ऑब्जर्व होती हैं, तो इनके लिए तो ये टेक्नोलॉजी बेकार हो जाएगी।
एक्सीडेंटल पॉइजनिंग, हमने दिया तो था कंट्रोल या सस्टेन रिलीज करके, लेकिन हुआ क्या, आ, उसका पॉलीमर की कोटिंग अचानक से पूरी पिघल वो हो गई, खुल गई, पूरा ड्रग एक बार में निकल गया। अब हमको तो, हमने तो डोज क्या दे दी थी, 500 एमजी दे दी थी, ये सोच करके कि वो 500 एमजी पूरे दिन में धीरे धीरे आएगा, लेकिन ऊपर की कोटिंग टूट गई किसी वजह से, अंदर जाकर के कुछ इफेक्ट डिफेक्ट आ गया, पूरी दवा एकदम रिलीज हो जाएगी। तो ये क्या क्रिएट करेगा, accidental poisoning with poor formulated control release. यहां पे क्या फॉर्मुलेशन पुअर है, where all the drug being released at once. यहां पर क्या होगा, सारी की सारी ड्रग एक साथ निकल जाती है, ठीक है। Dose form does present special treatment. अच्छा ये लाइन कोई और आ गई है, ठीक है। Drug being release at once, ठीक है, ओके। आगे आते हैं। अब हमारे पास एक्सटेंडेड रिलीज हो गई, उसके अंदर हमने क्या क्या पढ़ लिया, कंट्रोल रिलीज और सस्टेन, आ, ये सस्टेन रिलीज। बात क्लियर होगी, कंट्रोल रिलीज और सस्टेन रिलीज किसके अंदर आ गई, एक्सटेंडेड रिलीज के अंदर। क्लियर हो गया sustain release, control release. Revise करा दें एक बारी, समझ लो, सिंपल सा कॉन्सेप्ट। सस्टेन रिलीज का क्या था याद रखने के लिए, यहां पर एक लोडिंग डोज थी, लोडिंग डोज, और उसके बाद क्या थी, मेंटेनेंस डोज थी, है ना, याद आ गया, ठीक है ना। डोज यहां पे केवल क्या है, ड्रग का कितना अमाउंट जा रहा है एक टाइम पर, ठीक है, टाइम के हिसाब से दवा रिलीज होती चली जा रही है। जो कंट्रोल रिलीज होता है, यहां पर ये लोडिंग मेंटेनेंस जैसी कोई चीज नहीं, यहां पर क्या है, प्री डिटरमाइंड रेट, एक रेट फिक्स है कि इसी रफ्तार से दवा लगातार निकलेगी, रिलीज होगी इसी रफ्तार से। रिलीज होने का मतलब है इसी रफ्तार से, मान लो हर दो घंटे में एक मिलीग्राम, हर दो घंटे में एक मिलीग्राम। यहां पर ऐसा नहीं होता है, यहां पर ऐसा नहीं कि हर दो घंटे में एक मिलीग्राम, हो सकता है डेढ़ मिलीग्राम हो जाए, ठीक है। तो यहां पर रेट फिक्स है, यहां पर क्या फिक्स है, रेट फिक्स है। यहां पर लोडिंग यानी कि तुरंत इफेक्ट होता है, देन मेंटेनेंस, उसके बाद एक मेंटेनेंस थोड़ा थोड़ा रिलीज होता रहता है, थोड़ा बहुत कम ज्यादा चलेगा। यहां पर रेट फिक्स होता है, प्री डिटरमाइंड रेट फिक्स है पहले से, कंट्रोल्ड है एकदम। बात क्लियर होगी ना, बहुत थोड़ा सा डिफरेंस है, बेसिक सा, दो तीन बार जब पढ़ोगे तो अच्छे से क्लियर हो जाएगा। नाउ फास्ट डिसॉल्विंग, इसको माउथ डिसॉल्विंग टैबलेट भी कहते हैं। कभी देखा जो मुंह में रख लेते हैं और मुंह के अंदर क्या होती है, वो घुल जाती है। बहुत से लोगों ने देखा होगा मुंह के अंदर टैबलेट बीपी वगैरह की आती है, जैसे निफेडिपिन वगैरह होती है अपनी टैबलेट, ठीक है ना, आती है, वो मुंह के अंदर क्या होता है, डिजॉल्व हो जाती है। तो सबसे पहली चीज तो ध्यान रखना, फास्ट डिसॉल्विंग टैबलेट या माउथ डिसॉल्विंग टैबलेट एक ही चीज है, ठीक है, तो एफडीटीज आर डिसइंटीग्रेटिंग और dissolve quickly in saliva without a need of water. हमारे सलाइवा में ही तुरंत घुल जाता है, किसी भी तरह के पानी की जरूरत नहीं पड़ती है। Fast dissolving tablet are designed to dissolve in saliva remarkably faster within few seconds. कुछ ही सेकंड्स इसको इस तरह डिजाइन किया जाता है कि सलाइवा के अंदर डिसॉल्व हो जाए रिमार्केबली फास्टर, काफी तेजी से, ठीक है ना, विद इन फ्यू सेकंड, कुछ ही सेकंड्स के अंदर, लेस देन 60 सेकंड्स, एक मिनट के अंदर हो जाएगा। And those are real fast dissolving tablets, और जो एक सेकंड के अंदर, सॉरी, एक मिनट के अंदर डिसॉल्व हो जाए वो वाकई में रियल फास्ट डिसॉल्विंग टैबलेट कहलाती है। FDT formulation contain super disintegrants, obviously बात है, कोई चीज मुंह में डालें तुरंत दवा टूट जाए और घुल जाए, तो वहां पर हम लोग क्या इस्तेमाल करेंगे, एक ऐसा डिसइंटीग्रेंट जो तुरंत तोड़ दे, तो उसको हम कहते हैं सुपर डिसइंटीग्रेंट्स, जो मुंह में जाते ही दवा को तुरंत फोड़ देगा और दवा रिलीज होना शुरू हो जाएगी। To enhance the disintegration rate of a tablet in the buccal cavity. Clear है बातें? Now advantage, no need of water to swallow the tablet, water की जरूरत नहीं है। एफडीटीज कैन इजीली एडमिनिस्टर टू पेडियाट्रिक, बच्चों को दे सकते हैं, मुंह में रख दो, बच्चा चबाता है टॉफी की तरह। एल्डरली जो बूढ़े हैं, एंड मेंटली डिसेबल्ड जो दिमाग थोड़ा कमजोर है, नहीं दवा को निगलना जानते हैं, ठीक है। Accurate dosing as compare to liquid, liquid के कंपैरिजन में एक्यूरेट डोज होती है ये एकदम, ठीक है ना, तुरंत घुलती है, तुरंत ब्लड में जाती है। Dissolution and absorption of the drug is fast, dissolution absorption fast होता है, offering rapid onset of action, action जो होता है उसका रैपिड है, बहुत तेज होता है, rapid onset of action, action की शुरुआत बहुत तेजी से होती है, दवा अपना असर बहुत तेजी से दिखाएगी। बायो अवेलेबिलिटी ऑफ ड्रग्स, यानी कि हमारे ब्लड के अंदर उसका कितना मौजूद होगा, इज इंक्रीज, इज इंक्रीज, यहाँ पे कुछ गड़बड़ हो गया है। Bioavailability of drug is increased, some drugs are absorb from mouth, pharynx, ठीक है। बायोअवेलेबिलिटी ऑफ ड्रग्स यहाँ पे शायद 10 टाइम्स का कुछ होना चाहिए। Bioavailability of drug is increased as some drugs are absorb from mouth, ठीक है, आ, इसको हटा देंगे, 10 नहीं है ये। तो यहां पर क्या हो गया, bioavailability of drug is increased, bioavailability बढ़ जाती है, यानी कि ज्यादा मात्रा में जो ड्रग है, अभी तुम लोग पढ़ोगे, आ, सेकंड ईयर में जाकर के, हम जितनी दवा खाते हैं, मान लो हमने 100 एमजी खाई है, हमारे ब्लड में केवल 70 एमजी ही पहुंचती है, 30 एमजी बर्बाद हो जाती है। कैसे होता है ये सब सीखेंगे हम लोग सेकंड ईयर में। बट इसके केस में क्या है, अगर हमने 100 खाया है तो कम से कम 90 एमजी तक पहुंच जाती है ब्लड में, 90 या उससे ज्यादा, ठीक है। तो ये कह रहा है bioavailability of drug increase as some drugs are absorb from mouth, कुछ मुंह से, कुछ फेरिंग से, कुछ एसोफेगस से, through saliva passing down the stomach. मुंह में डाल लिया, सलाइवा है तो कुछ तो मुंह से जा रहा है, कुछ सलाइवा जो निकलते हैं तो इसोफेगस से, कुछ यहां से, तो पूरा हमारा जो ये इसोफेगस वाला पाइप है, फेरिंग्स वाला जगह है, हर जगह से दवा क्या होती है, डिसॉल्व होती है। हमारी कोई भी दवा पेट में नहीं पहुंचेगी, पेट में गई तो वो दवा बेकार हो जाएगी।
ठीक है। और जो थोड़ी बहुत पहुंच जाती है वो बेकारी हो जाती है, इसलिए मैंने कहा यहां पर क्या है, ज्यादा है इसकी बायोअवेलेबिलिटी, हमारे ब्लड के अंदर इसका ज्यादा कंसंट्रेशन पहुंचता है कंपेयर टू जो दवा हम लोग पानी से निगल जाते हैं, उसके कंपैरिजन में ये ज्यादा पहुंचती है हमारे खून में, ठीक है। अब उसकी बात करूं जिसका हम इंजेक्शन लगाते हैं वो तो हंड्रेड परसेंट हमारे ब्लड में आती है, तो उसका असर सबसे ज्यादा होता है, ठीक है। Advantageous over liquid medication in terms of administration as well as transportation. Transport करना देखा जाए और एडमिनिस्ट्रेशन खाने की बात की जाए, लिक्विड क्या होता है, फैलने का डर रहता है, निगला जाता है, इसको सिर्फ मुंह में रख लिया वो फायदा है, प्लस ट्रांसपोर्टेशन इसका आसान है। First pass metabolism is reduced. देखो बेटा इसी की बात कर रहा था मैं, ये अभी हम यहाँ डिटेल में नहीं लेंगे। यह एक फर्स्ट पास मेटाबॉलिज्म एक हमारी बॉडी के अंदर मैकेनिज्म होता है। जैसे हम कोई दवा खाते हैं, समझ लो केवल कोई दवा खाते हैं, वो सीधा कहाँ पहुंचती है, हमारे पेट में घुल जाती है। घुलने के बाद पेट से हमारा एक सर्कुलेटरी सिस्टम उस दवा को कहां ले आता है, लिवर के पास। लिवर क्या करता है, सौ एम जी खाइए तो तीस एम जी को तोड़ देगा और तोड़ करके भेज देगा किडनी के पास और यूरिन से बाहर निकलवा देगा। अब इसको मोटा मोटा ऐसा समझ लो, बाकी का जो सत्तर परसेंट बच गया उसको फिर भेज देगा हमारे ब्लड में, वो पूरी बॉडी में फिर हमारा फैलता है। जो, अ, फैलने का मतलब हमारी पूरी बॉडी में सर्कुलेट करना स्टार्ट कर देता है। सत्तर एम जी, तीस एम जी लिवर हमारा बर्बाद कर देता है। बर्बाद क्या करता है, मैकेनिज्म है जिसको हम लोग सेकंड ईयर में समझेंगे फार्माकोलॉजी में, ठीक है। तो first pass metabolism is reduce, यहां पर देखो तीस परसेंट तक है ना, नॉर्मल वाले जो, अ, टैबलेट थी उसमें तीस परसेंट तक, अ, जो दवा थी वो डिस्ट्रॉय होगी, यहां केवल टेन परसेंट तक डिस्ट्रॉय हुई है, ठीक है। दस ऑफरिंग इंप्रूव्ड बायोअवेलेबिलिटी, इसी वजह से उसकी बायोअवेलेबिलिटी ज्यादा मिलती है हमें, and thus reduce dose and side effect, और इसी वजह से हमको डोज कम देनी पड़ती है और साइड इफेक्ट भी कम होते हैं। ऑफरिंग इंप्रूव सेफ्टी, सेफ्टी ज्यादा है यहाँ पर, ठीक है। Suitable for sustain control release activities, दोनों चीज मिल जाती है यहाँ पर, ठीक है, कंट्रोल और सस्टेन रिलीज एक्टिविटी मिल जाती है। अलाउ हाई ड्रग लोडिंग, एक बार में एक साथ काफी ज्यादा ड्रग एकदम से हमारे ब्लड में पहुंचती है क्योंकि यहाँ पे इसकी बायोअवेलेबिलिटी ज्यादा है, तो लोडिंग डोज भी हमको काफी ज्यादा मिल जाती है। क्लियर है। लिमिटेशंस क्या है, the major disadvantage of FDTs are related to the mechanical strength of tablet. अब क्योंकि ये टूटती बहुत जल्दी है तो जरा बहुत सावधानी रखनी पड़ती है, बहुत ज्यादा अगर शॉक लगेगा, घर्षण लगेगा, फ्रिक्शन होगा तो दवा टूट सकती है और टूट जाएगी तो बेकार हो जाएगी। FDT are very porous, porous होती है, इनके अंदर हमको तो छेद नहीं दिखते लेकिन बहुत ज्यादा छेद होते हैं, इसके अंदर माइन्यूट छेद होते हैं। एंड सॉफ्ट मोल्डेड मैट्रिक्स और compressed in tablet with low compression which makes the tablet friable. और इसी वजह से क्योंकि उसमें, अ, पोरस होती है, छेद होते हैं उसके अंदर, बड़े बड़े छेद नहीं होते, बहुत छोटे छेद होते हैं, ठीक है। और compressed in a tablet, soft moulded matrix, बहुत हल्के से कंप्रेस करते हैं, बहुत तेज मतलब एकदम झगड़ा वाला कंप्रेस नहीं होता है, जिसकी वजह से क्या होती है, कंप्रेशन लो रहता है इसका, जिसकी वजह से टैबलेट क्या है, फ्राइबल, मुलायम रहती है, ठीक है। एंड ब्रिटल, ब्रिटल मतलब हल्का सा भी करेंगे तो टूट जाएगा, हल्का सा दबाएंगे या तोड़ेंगे तो खट से टूट जाती है। विच डिफिकल्ट टू हैंडल, इसकी वजह से हैंडलिंग में थोड़ी दिक्कतें आती हैं। Bad taste drugs are difficult to formulate as FDT, जिनका आ, स्वाद बेकार है, ऐसी ड्रग्स को हम लोग एफडीटी में नहीं बना सकते हैं। क्यों? मुंह में रखना पड़ेगा तो गंदा स्वाद होगा तो उल्टी हो सकती है, ठीक है। Special precaution should be, should have to be taken before formulate such kind of drug. अगर हमको कोई खराब टेस्ट वाली दवा बनानी भी है जो कि मुंह में डिजॉल्व करके खानी है तो हमें कुछ खास तरह की चीजों का ध्यान रखना पड़ेगा। तो ये इसके कुछ डिसएडवांटेज है, ठीक है। अब आगे क्या है, सेवरल एफडीटीज आर हाइग्रोस्कोपिक। बहुत सारे एफडीटीज क्या होते हैं, हाइग्रोस्कोपिक, पानी सोख लेते हैं। Cannot maintain physical integrity under normal condition from humidity, ठीक है। और ह्यूमिडिटी होने की वजह से वो अपने आप को, अपनी इंटीग्रिटी, अपनी स्टेबिलिटी को मेंटेन नहीं रख पाएंगे, खराब हो जाती हैं, विच रिक्वायर स्पेशलाइज्ड पैकेज। अब उसके लिए हमें क्या है, कुछ खास पैकेज चाहिए होंगे कि उसके अंदर नमी बिल्कुल भी ना जाए, क्योंकि नमी चली जाएगी तो वो दवा बेकार हो जाएगी, ठीक है ना। इससे क्या बढ़ेगी, कॉस्ट बढ़ती है दवाई की। Dryness of mouth due to decrease saliva production may not be good candidate for this tablet formulation. Jin candidate का, जिन पेशेंट्स का मुंह सूखा रहता है, सलाइवा आ ही नहीं रहा है, कोई प्रॉब्लम है, तो उनके लिए ये टैबलेट सुइटेबल नहीं है। तो ये कुछ उसकी लिमिटेशंस हैं, ड्रॉबैक हैं, डिसएडवांटेज हैं। अब आते हैं हम लोग मल्टी लेयर टैबलेट्स में। यहां तक बातें क्लियर हो गई सारी, ओके, चलें आगे। Now multi layer tablets. Over the past year, पिछले कुछ सालों में multilayer tablet whether as an oral immediate और an controlled release system have become increasingly popular. क्यों पॉपुलर हो रही है अभी समझ में आएगा। मल्टी लेयर, कई सारी लेयर होती है, एक लेयर, दूसरी लेयर, तीसरी लेयर, कई सारी लेयर की बनी हुई होती है ये। It is a delivery system that aims, ये एक ऐसा सिस्टम है जिसका एम, इसका उद्देश्य क्या है, इसका उद्देश्य क्या है, ओके, तो इसका मेन एम क्या है, to deliver two और more drugs at different rates और साइमल्टेनियस रिलीज। दो और दो से ज्यादा दवाइयों को अलग-अलग डिफरेंट रेट्स पे या एक साथ रिलीज करवाना है। नहीं आ रहा समझ में, अभी समझेंगे। मतलब दो अलग-अलग दवाइयां हैं, हम चाहते हैं, uh, more drugs at different rates, हम चाहते हैं ये वाली दवाई, दो दवाइयां हैं ए और बी, ठीक है। मान लो ये टैबलेट है, मैं दो कलर ले लूं, ठीक है। यहाँ पे देखो समझ में आता है, मैं इसको समझाता हूँ। यहाँ पे नीचे डायग्राम है, तो यहाँ पे मेरे पास, अब मेरे पास ऐसे मान लो सपोज यही टैबलेट है, ठीक है। यहाँ पे समझ लेते हैं, जैसे कि यहाँ पे बाई लेयर टैबलेट है, एक कोटिंग ये है और एक कोटिंग ये है। मैं चाहता हूं ये दवा हर दो घंटे में एक मिलीग्राम रिलीज हो और ये दवा हर दो घंटे में दो मिलीग्राम रिलीज हो। तो अलग-अलग, अलग-अलग इनकी करके टैबलेट बना करके अलग से कंप्रेस किया गया, तो ये अलग डिजॉल्व होगी, ये अलग डिजॉल्व होगी, लेकिन खाएंगे हम इसको एक साथ। बात समझ में आ रही है, क्लियर हुई बातें। और दूसरा क्या बोल रहा है, इससे हमको बेनिफिट क्या हो रहा है बेटा, कि हमें यहां पर एक ही टैबलेट खानी पड़ रही है, वरना क्या दो टैबलेट, हमको लगता है यार दो टैबलेट खानी पड़ रही है ना, थोड़ा सा माइंड साइकोलॉजी गेम प्ले करती है। अब हमको क्या लगेगा कि एक ही टैबलेट खानी पड़ रही है हमको। ओके, अगला क्या कह रहा है, और साइमल्टेनियस रिलीज, या फिर डॉक्टर को क्या है, दो अलग अलग दवाइयां लिखनी है, लेकिन उसने क्या है, ये वाली टैबलेट लिखी है। इसका फायदा क्या मिला, पेशेंट के लिए तो एक ही दवा है, लेकिन डॉक्टर के हिसाब से दो दवाइयां उसने लिखी हैं जो कि उसको एक साथ अंदर जाकर के रिलीज होंगी। तो यहाँ पे पेशेंट की साइकोलॉजी से खेला जा रहा है, खेला जा रहा है मतलब उसको मेंटली समझाया जा रहा है कि हाँ तुम एक ही दवा खा रहे हो उससे ठीक हो जाओगे। तो कहीं ना कहीं मेन पेशेंट के पर्पज से है, कुछ और भी रीजंस होते हैं, आगे पढ़ेंगे अभी इसको। आगे आते हैं, multilayer tablet consist of matrix core, उसमें एक मैट्रिक्स कोर मेन कोर होती है which contains the active solute, उसके अंदर मेन कंटेंट होता है, एंड वन और मोर बैरियर, और कुछ बैरियर होते हैं जिसको मॉड्यूलेटिंग लेयर कहते हैं। मॉड्यूलेट मतलब जो कि उसके रिलीज को कम ज्यादा करेगी, कंट्रोल करती है। Incorporated during the tableting process, जब हम टैबलेट बना रहे होते हैं तो उसमें एक मेन कोर रहेगी, उसके ऊपर एक मॉड्यूलेटिंग लेयर रहेगी, ठीक है, इस टाइप से कवरिंग रहती है। The functions of modulating layer is to delay the interaction of active solute with dissolution medium by limiting the surface available for the solute release and at the same time controlling the solvent penetration rate through the matrix. समझो यहां पर मुद्दा क्या है, the function of modulating layer, मैंने कहा मॉड्यूलेट मतलब वो कंट्रोल कर रही है। To delay is to delay the interaction of active solute, जो हमारा एक्टिव सॉल्यूट एक निकल गया, डिसॉल्व हो गया है, ठीक है। अब ये मॉड्यूलेटिंग लेयर क्या करेगी, इसके ऊपर लगी हुई है, ठीक है, ये एक था, इसके ऊपर लेयर है, ठीक है। अब जो मॉड्यूलेटिंग लेयर है वो क्या करेगी, एक को तो उसने रिलीज करवा दिया, ठीक है, एक ड्रग हमारी क्या होगी, रिलीज होगी, लेकिन जो दूसरी ड्रग है वो रिलीज नहीं होगी। विद, uh, क्या कह रहा है, active solute with dissolution medium by limiting the surface available for the solute release and the same time, ठीक है। वो क्या कर रहा है, uh, दो दवाइयां थी, उसमें एक को तो रिलीज करवा दिया, एक को रोक लेगी, ठीक है, उसका सरफेस कम, आ, क्या कहते हैं, रोक लेगी, उसको सेम टाइम पर रिलीज होने नहीं देगी। At the same time controlling the solvent, उसी टाइम पे जो सॉल्वेंट जो उसको डिसॉल्व कर रहा है उसको उसके अंदर घुसने से रोकेगा, क्योंकि सॉल्वेंट अगर घुस गया उसके अंदर जहां पे मेन हमारी अंदर की दवाई है, तो वो क्या हो जाएगा, डिसॉल्व होकर बाहर आ जाएगी। तो दोनों काम कर रही है, उसको कंट्रोल भी कर रही है, आ, क्या कहते हैं, उसका सरफेस को कंट्रोल करके रख रही है कि ज्यादा ना डिसॉल्व हो जाए अंदर वाली दवाई, और जो सॉल्वेंट है उसको अंदर घुसने भी नहीं दे रही है, तो दोनों काम कर रहा है। क्लियर है? The function of modulating layer is to delay the interaction of active solute with dissolution medium, ठीक है, डिले करता है एक्टिव सॉल्यूट को डिसोल्यूशन मीडियम के साथ मिलने में by limiting the surface available for the solute release. जो सरफेस जिसके ऊपर की कवरिंग है, ठीक है ना, उसको एक तरह से कवर कर रखा है उसने, उसको क्या कहते हैं डिसोल्यूशन मीडियम से कांटेक्ट नहीं होने दे रहा, साथ साथ में जो मीडियम में पानी है, सॉल्वेंट है, उसको अंदर घुसने नहीं दे रहा है। क्लियर है बातें? आगे आते हैं। This quality is beneficial in the person need to take two different drug at a same time. ये क्वालिटी हमें कब ज्यादा अच्छी है, जब एक साथ दो दो दवाइयां खानी पड़ रही हैं, तो हम मान लो चार टैबलेट खानी है उसको, तो चार टैबलेट में दो दो दवाइयां कंप्रेस करके एक बना दी गई हैं, तो उसके लिए दो ही दवाई रहेंगी, तो उसको ज्यादा अच्छा रहेगा उसके लिए, ठीक है ना। This quality is beneficial if the person needs, person को जरूरत है to take two different drugs at the same time, एक ही टाइम पे दो अलग अलग दवा खानी है तो तब ये टेक्नोलॉजी ज्यादा अच्छी है। और the same drug at different time, या फिर एक ही दवा को अलग अलग टाइम पे खाना है, यानी कि दो सेम दवाई को कंप्रेस कर दिया, सेम दवाई, सपोज ये दवा दोनों क्या है, सेम है, एक दवा अभी रिलीज हो जाएगी, ठीक है, डिजोल्व होकर के, और एक चार घंटे बाद रिलीज होगी। तो दोनों में फायदा, चाहे दोनों अलग अलग हो, चाहे दोनों सेम हो, और टाइम को थोड़ा सा लंबा करना हो, एक अभी डिजोल्व कर दिया जाएगा और एक बाद में डिजोल्व होगी। तो वही कह रहा है, this quality is beneficial if a person need to take two different drugs, उसको दो अलग अलग दवा लेनी है तो भी ये दवा, ये वाला टेक्नोलॉजी फायदेमंद है एट द सेम टाइम, और the same drug at different time, या एक ही दवा को दो अलग अलग समय पर लेना तो भी टेक्नोलॉजी ये फायदेमंद है, since each drug can be engineer to be introduced at appropriate time. हर एक जो टैबलेट है उसके अंदर जो दवा है उसको इस तरह से इंजीनियर या किया जाता है, बनाया जाता है कि वो अलग अलग टाइम पर रिलीज हो। क्लियर है? तो मल्टी लेयर, ठीक है, कई सारी लेयर्स की दवा होती है, first layer, second layer, third layer, तो ट्राई लेयर हो गई, फोर फोर लेयर तक से है यहाँ पर, first layer, second layer, third layer, fourth layer, तो चार लेयर होंगी, ठीक है ना। इस तरह से हम लोग देख सकते हैं। और कोर ऑफ हाइड्रोक्सी, यहाँ पर बीच में एक कोर है, matrix that contain the active drug, ठीक है ना, इसके अंदर हमारा मेन ड्रग घुला हुआ है, ऊपर क्या है, बैरियर लेयर्स हैं, ये बैरियर लेयर्स हैं। Control the surface area diffusion of drug from the core. अब यहां पर क्या है, कैसे कंट्रोल कर रही है, देखो बात को समझो। केवल जो मेरा यहाँ पे मान लो सॉल्वेंट है, यानी कि स्टमक के अंदर का जो पानी है, वो केवल यहाँ साइड में टच करेगा, साइड साइड में, ठीक है, तो थोड़ा सा चारों तरफ के डायमेट्रिक में तो टच करेगा, पूरा पूरा इसको टच नहीं कर पाएगा, ठीक है। तो सरफेस एरिया कम कर दिया घुलने का, प्लस ये जो है इसके अंदर घुसता हुआ पानी यहां नहीं आ पाएगा, तो सॉल्वेंट को डायरेक्ट उसके टच में नहीं आने दे रहा है। क्लियर है बातें? तो इस तरीके से हमारे पास क्या है, ये मल्टी लेयर्ड, यहां पे ये मल्टी लेयर्ड है, ठीक है ना। तो इस तरीके से हम लोग इसका इस्तेमाल करते हैं। तो प्रोसेस क्या है, process of developing a multi layer tablet, अगर हम इसकी बात करें तो dosing of granules for bottom layer into die for first hopper, ठीक है, तो वही कहानी है सारी। हम लोग डोजिंग ऑफ ग्रेन्यूल, ठीक है, ग्रेन्यूल लेंगे, पहले हॉपर में डाल देंगे, pre compression of first layer by first roller, जो पहले रोलर के द्वारा एक कंप्रेशन हो जाएगा। Reduce first layer to smaller size, फिर पहली वाली लेयर है उसको कंप्रेस करके उसका साइज को छोटा किया जाएगा, in order to create space required for the second feeder, ठीक है। फिर इसको आगे पास कर दिया जाएगा, transfer of the prepared core to the second hopper, जो टैबलेट बन चुकी है उसको अगले हॉपर, हॉपर मतलब एक अगले खाने में डाला जाएगा। Dosing of top layer from second hopper, अब जो एक लेयर बन चुकी है, अब देखो समझो बात को, ये मान लो इस तरह से खांचा है, यहां से एक टैबलेट ये बन के आगे पहले हॉपर में डाला, कंप्रेस हो गया, कंप्रेस हो गया, उसको साइज को थोड़ा और छोटा किया गया, और ये मेरे पास पहली टैबलेट बन के ये आ गई, ऊपर स्पेस जगह बची हुई है। अब इसके ऊपर dosing of the top layer, इसके ऊपर मैं दूसरी मेडिसिन डालूंगा, और दूसरी मेडिसिन डाल के कंप्रेस कर दूंगा, ये दोनों आपस में चिपक जाएंगी। Transfer filled die to second roller for compression. अब जो ये डाई भर चुकी है उसको कंप्रेशन के लिए, पिचकाने के लिए आगे भेजा जाएगा। Final compression of two layer tablet into clear distinct layer, एक फाइनल कंप्रेशन होगा और इजेक्शन ऑफ बायलेयर टैबलेट। तो सिंपल है, यहाँ पे कुछ खास नहीं है। पहला कंप्रेशन करके एक बनाया जाएगा, उसको आगे भेजा जाएगा, ठीक है, उसको दूसरे खांचे में डाला जाएगा, उसके बाद दूसरी दवाई डाल करके कंप्रेस किया जाएगा, फिर उसको आगे भेजा जाएगा ताकि दोनों टैबलेट को अच्छे से कंप्रेस कर दिया जाए और फिर फाइनली दवा को क्या कर दिया जाएगा, निकाल दिया जाएगा। तो प्रोसेस है, ठीक है, प्रोसेस आने की संभावना कम है। यहाँ पे तुम्हें केवल ये पता होना चाहिए, प्रोसेस को याद नहीं भी करोगे तो चल जाएगा कि ये होती क्या है, ठीक है ना। मेनली क्या करना है कि ये होती क्या है। नेक्स्ट इसका एडवांटेज देख लें, क्या क्या एडवांटेज है। They can enhance drug effectiveness, drug की इफेक्टिवनेस बढ़ जाती है। दो ड्रग अगर आपस में रिएक्ट कर रही होंगी तो रिएक्ट नहीं करेंगे, एक पहले रिलीज होगी और एक बाद में रिलीज होगी। Multilayer tableting can allow immediate release and sustain release active ingredient to be combined into single pills. Effectiveness बढ़ गई है, ठीक है। दो, चाहे वो इमीडिएट रिलीज हो and sustain release active ingredients हो, इन दोनों को एक साथ लाके कंप्रेस कर दिया तो इमीडिएट रिलीज है वो पहले डिजॉल्व हो जाएगी, सस्टेन रिलीज बाद में डिजॉल्व हो गया आराम से। By separating actives into two distinct layer, active मतलब जो एक्टिव इंग्रेडिएंट्स हैं उनको दो अलग-अलग लेयर में कर दिया है within the tablet. Manufacturer allow a user to experience pharmacological effect shortly after ingestion from the immediate release. तो वही बात आ गई, दो लेयर, एक आईआर और एक सस्टेन रिलीज, इन दोनों को इसने क्या कर दिया, कंप्रेस कर दिया मैन्युफैक्चरर ने। तो आईआर जैसी जाएगी तुरंत घुल जाएगी और तुरंत उसका असर आएगा, और सस्टेन रिलीज का असर थोड़ी देर के बाद आएगा। ओके, तो ये समझ में आ गया, आईआर रिलीज और सस्टेन रिलीज, इन दोनों टैबलेट्स को हमने क्या कर दिया, एक साथ कंप्रेस कर दिया। आईआर वाला तुरंत असर दिखा देगा, सस्टेन वाला बाद में दिखाएगा। ओके, नेक्स्ट क्या है, they can combine incompatible ingredients. Incompatible, जो दो इंग्रेडिएंट्स को हम लोग आपस में मिक्स नहीं कर सकते, मिक्स करके दवा नहीं बना सकते, उन दो को हम लोग अलग-अलग टैबलेट बना के आपस में कंप्रेस करेंगे तो उनको हम लोग एक साथ यूज कर सकते हैं। सर्टन एक्टिव इंग्रेडिएंट्स, कह रहा है कुछ एक्टिव इंग्रेडिएंट्स ऐसे होते हैं और कुछ एक्सिपिएंट्स ऐसे होते हैं may be incompatible with each other, वो एक दूसरे के साथ क्या है, इनकॉम्पिटिबल है, मतलब वो एक दूसरे के साथ उतना अच्छा परफॉर्म नहीं करेंगे, which makes it harder for them to be blended into the same final formulation. हम उन दोनों को एक ही फॉर्मुलेशन में मिक्स नहीं कर सकते, है ना, क्योंकि वो आपस में कैसी हैं, इनकॉम्पिटिबल है, तो मिक्स करके उनको एक टैबलेट में नहीं बना सकते। फॉर दीज इंग्रेडिएंट्स, ऐसे इंग्रेडिएंट्स के लिए a multi layer tablet form is ideal. अब मल्टी लेयर आइडियल हो गई, इसको अलग बनाया, इसको अलग लगाया, बनाया, दोनों को चिपका दिया, ठीक है, चिपका दिया मतलब कंप्रेस कर दिया। उससे क्या है, दो अलग अलग टैबलेट एक साथ हम खाएंगे और वो दोनों अलग अलग टाइम पे डिसॉल्व भी होंगे बॉडी में जाकर के।
This incompatibility can be mitigated. Mitigated मतलब इस प्रकार ये जो इनकी इनकॉम्पेटिबिलिटी है उसको हम लोग मिटिगेट कर देते हैं, दूर कर देते हैं। आगे आते हैं, they can extend the life of product line. They can extend the life of product line. अब ये वाला पॉइंट मैन्युफैक्चरर के लिए फायदेमंद है। मैन्युफैक्चरर के लिए कैसे फायदेमंद है? Existing single layer tablet can sometimes be reformulated into new multi layer variation. Patent होता है, एक सिंगल लेयर टैबलेट थी, ठीक है, हमने क्या किया, मैन्युफैक्चरर ने उसको फिर मल्टी लेयर में कन्वर्ट कर लिया, उसके बाद एक और को जोड़ दिया, ठीक है, multi layer variation in the hope that a new patent will be accepted for the revised form. और जो उसने इसको मल्टी लेयर बनाया है अब, ठीक है, तो अब क्या होगा, उसको वापस से उसका पेटेंट बढ़ा हुआ मिल जाएगा, तो उसको क्या हो जाएगा, फायदा मिल जाएगा। और एक नई प्रोडक्ट लाइन, पहले एक जो सिंगल लेयर टैबलेट थी, अब क्या है, डबल लेयर में आएगी, एक नई प्रोडक्ट लाइन मिल जाएगी, उसका पेटेंट बढ़ जाएगा, तो ये कहीं ना कहीं मैन्युफैक्चरर के लिए फायदेमंद होता है। तो इस तरीके से हमारे पास एडवांटेज है मल्टी लेयर टैबलेट के। दो मेन खास ध्यान रखना है, इनहेंस द ड्रग इफेक्टिवनेस, ठीक है, दो ड्रग I R S R को एक साथ हम कंबाइन करके दे सकते हैं, और they can combine incompatibility ingredients, ठीक है, जो दो इंग्रेडिएंट आपस में इनकॉम्पेटिबल है, आपस में साथ साथ में उनको मिलाया नहीं जा सकता, उनको हम अलग अलग बना करके चिपका के फिर दे सकते हैं। क्लियर है बातें? तो ये थे हमारे पास मॉडिफाइड टैबलेट्स और ये अपना mind nurture ऐप, ठीक है ना, इसका बच्चे बहुत ज्यादा यूज कर रहे हैं, आप भी इसका यूज कर सकते हैं। ये पीडीएफ का लिंक मिल जाएगा वीडियो के नीचे, मेरा नंबर है, कोई प्रॉब्लम आता है, ये अपना ऐप है, और सबसे जरूरी चीज पढ़ाई करनी है, रिवाइज करना है। All the best.